नमस्कार दोस्तों, पशु खरीदते समय, डेयरी फार्म खोलते समय पशु का चयन करना बहुत आवश्यक है। पशु का नस्ल ज़रूर देख लेना चाहिए। पशु का ब्यात पहले ब्यात और दूसरी ब्यात की होनी चाहिए। बॉडी कंडीशन स्कोर तीन से चार होना चाहिए। गाभिन है तो ये देख लेना चाहिए थन का शेप और साइज कैसा है, उसको छू के भी देख लेना चाहिए। बच्चा दी है तो दूध ज़रूर देख लेना चाहिए, दूध निकलवा के देख लेना चाहिए। थन को बहुत आराम से हाथ लगा के चेक कर लेना चाहिए, गाय सीधी है, भैंस सीधी है कि नहीं, कोई दिक्कत ना हो जाए। बच्चा जिंदा है कि नहीं ये भी ज़रूर देखना चाहिए। बच्चे की आयु क्या है उससे अंदाज़ा लग जाता है कि बच्चा कब दी है। और इस तरह की चीज़ें हमको बहुत ज़रूरी होती हैं, ध्यान देना चाहिए। पशु सीधा भी होना चाहिए, पशु के बॉडी कैरेक्टर और सारी चीज़ें, ब्रीड कैरेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हमें देखना चाहिए। इस तरह से हम अच्छे पशु खरीदेंगे तो लाभ।